Everyone, welcome back to my channel Self Learning. U G C NET का एग्ज़ाम जो है वो अठारह जून को होने वाला है और अब हमारे पास केवल तीन दिन नहीं रह गए हैं। आज मैं सात तारीख को ये वीडियो बना रही हूँ, तो जो भी स्टूडेंट्स अगर फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपके पास में दस तारीख तक का समय है, आप दस मई तक अपना फॉर्म जमा कर सकते हैं। कुछ इश्यूज हैं जो कि अभी भी स्टूडेंट्स फेस कर रहे हैं, उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। फॉर्म फिल करते वक्त किन किन बारे में आपको ध्यान में रखना है, कहाँ कहाँ दिक्कतें आ रही हैं, वो हम सब चर्चा करेंगे। लेकिन ये बात ध्यान में रख लीजिए, कभी कभी हम भूल जाते हैं, आ, कामों में उलझ जाते हैं, लगता है कि अभी तो समय है फॉर्म फिल कर देंगे, लेकिन वो टाइम निकल जाता है। तो आप ध्यान में रखिए, आज सात तारीख है तो आज सात, आज आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, आठ, नौ और ये दस है ना। दस तारीख को आपको ध्यान में रखना है, डेट नहीं बढ़ेगी, इसलिए ये बात मत सोचिएगा कि डेट बढ़ जाती है। और जो आपको अगर फीस भरने में कोई इशू आ जाता है तो दो दिन का समय आपको और मिलेगा कि आप फॉर्म की जो फीस है वो जमा कर सकते हैं। Credit card, debit card, net banking, U P I के मदद से आप फॉर्म फिल फीस जमा कर सकते हैं। बट मैंने खुद ने फॉर्म फिल किया है, इस वजह से मैं आपको बताऊं कि यू पी आई पे आप मत जाइएगा, कभी टेंशन हो जाती है, नहीं वो एक्सेप्ट करते हैं। आप डेबिट कार्ड से फॉर्म फिल कीजिए, सबसे सही तरीके से फॉर्म फिल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में करेक्शन विंडो जो स्टार्ट होगी वो तेरह मई से पंद्रह मई के बीच में होगी। तो उसमें आप अगर कुछ करेक्शन हो जा होना रह जाता है, मतलब अगर आपने कुछ गलती कर दी है, तो आप इन दौरान तेरह से पंद्रह मई के बीच में करेक्शन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा। और कुछ इश्यूज हैं जिनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे फॉर्म फिल करने वक्त जो आ रहे हैं, क्योंकि मैंने अभी अभी फॉर्म फिल किया है तो मुझे वो इश्यूज पर पता है, तो आपको मैं अच्छे से बता सकती हूँ। जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं वो ग्यारह सौ पचास रुपये फॉर्म की फीस देंगे। और जनरल में ही ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं जिन्हें मतलब टेन परसेंट जो रिजर्वेशन मिलता है वो मिला हुआ है, उन्हें छः सौ रुपये, O B S, N C L S को छः सौ रुपये, और उसके अलावा थर्ड जेंडर और एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी के जो कैंडिडेट होंगे वो तीन सौ पच्चीस रुपये फीस पे करके अपनी ये जो फॉर्म फिल करने की प्रक्रिया है उसे संपन्न कर सकते हैं। चलिए अब थोड़ा सा डिस्कशन कर लें हम फॉर्म फिल करने के लिए। अगर आपने अभी तक नहीं किया है और आज ही आप सोच रहे हैं फॉर्म फिल करना है तो किस तरीके से आप करेंगे वो हम देख लेते हैं। देखिए, आपको यूजीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और यहाँ से आपको register, new candidate register here, यहाँ पर आपको क्लिक करना है इस तरीके से। और ये क्लिक करने के बाद में इस तरह का एक पेज ओपन होता है और पेज ओपन होने के बाद में ये जो कॉल बॉक्स दिख रहा है इसमें आपको यहाँ पर टिक करना है, then click करना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद में इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपके जो भी आइडेंटिटी आप लगाने वाले हैं वो, तो आधार कार्ड नंबर है, ठीक है। इसके बाद में आपके पास में यदि आधार कार्ड नंबर नहीं है, डिजिटल कोई खाता नहीं है, तो आप किस तरीके से अपना फॉर्म फिल करेंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप आधार नंबर से कीजिए या फिर अपने पासपोर्ट से कीजिए या पैन कार्ड से कीजिए। मैंने पैन कार्ड से किया हुआ है क्योंकि आधार नंबर से दिक्कत आ रही थी। अगर आपका आधार नंबर एक बार में वो ले लेते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि आगे आपको अपना ये आधार कार्ड नंबर जो भी है उसको पहले क्लिक करना पड़ेगा। जैसे मान लेते हैं मैं आधार पर क्लिक करती हूँ तो यहाँ पर आपको आधार नंबर अपना डालना होगा, तो यहाँ से ओ टी पी आएगा कि आपके फ़ोन पे। अगर कोई इशू आता है तो फिर वो नहीं आएगा। अगर आप यहाँ से पैन कार्ड डालते हैं, पैन कार्ड पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आप पैन कार्ड नंबर डालेंगे, then click here proceed कर देंगे, ठीक है। आगे क्या होता है चलिए इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो इस तरीके से अगर ये कंप्लीट हो गया आपका प्रोसीजर, यहाँ से फिर आपका फॉर्म फिलिंग की प्रोसीजर जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। और इस प्रोसीजर के अंतर्गत आपको क्या करना होगा, अपना आ, सारी डिटेल्स आपको फिल करनी है। पैन कार्ड अगर डाला है, पासपोर्ट नंबर डाला है जो, तो वो यहाँ पर ऊपर शो होगा, ठीक है। आप कैंडिडेट का नाम, पिताजी का नाम, मदर्स का नेम, डेट ऑफ बर्थ बहुत अच्छे से डालिए, ईमेल आईडी अपनी बहुत अच्छे से डालिएगा और याद रखिएगा कि आपने कौन सी ईमेल आईडी डाली है क्योंकि उस पर ही आपका ओ टी पी आएगा, ठीक है। फिर कंफर्म कीजिए अपनी ईमेल आईडी को, जेंडर लिखिए, मेल है फीमेल है, मोबाइल नंबर लिखिए, फिर उस मोबाइल नंबर को भी कंफर्म करना है आपको, कंफर्म अपना मोबाइल नंबर कर दीजिए। इसके बाद में एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी आपको देना है। आप अपने आ, कोई आपका ही कोई मोबाइल नंबर हो उसे दे सकते हैं, नहीं तो आप अपने घर के किसी मेंबर का दे सकते हैं, ठीक है। नेशनैलिटी लिखनी है आपको। आ, इसके बाद में आ, क्या आप प्रूफ लगा रहे हैं, आइडेंटिटी प्रूफ लगाना है, तो इसमें क्या क्या आता है, जिसमें भी आपकी फोटो हो, ठीक है, ऐसा आइडेंटिटी प्रूफ। तो आधार कार्ड अगर आपने पहले लगा दिया है तो कुछ और लगाना है, जैसे कि आपका वोटर आईडी कार्ड होता है उसमें आपकी फोटो होती है, आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट होती है उसमें आपकी फोटो होती है, है ना, इस तरीके से लगाना है। मैंने यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड लगाया हुआ था और यहाँ से जो उसका नंबर होता है, है ना, वोटर आईडी का कार्ड जो नंबर होता है उसे आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पर आपको वो नंबर भी लिखना होता है, ठीक है। परमानेंट एड्रेस और ये आ जाता है आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस। देखिए परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस हो सकता है आपके एक ही हो, जब एक ही हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर अलग अलग है, सपोज आप रहते कहीं और हैं और आपका जो आधार कार्ड है उसमें कहीं और का एड्रेस दिया हुआ है जहाँ पर आपका अपना पुश्तैनी घर हो, है ना, तो आप यहाँ पर वही एड्रेस लिखिएगा जब परमानेंट एड्रेस जहाँ पर आप अभी पर हैं और जहाँ से आप एग्जाम देने जा सकते हैं, ठीक है। सपोज करते हैं आप दिल्ली में रह रहे हैं लेकिन आपका जो घर है वो इलाहाबाद में है या कानपुर में है, तो आप परमानेंट एड्रेस में तो वहाँ का एड्रेस डाल देंगे, लेकिन यहाँ जो प्रेजेंट एड्रेस है वहाँ आप दिल्ली का एड्रेस डालें क्योंकि उसी के आसपास आपका जो सेंटर है वो मिलेगा, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान में रखना है। सारी प्रोसीजर कंप्लीट कर देंगे आप तो यहाँ पर फिर आपको ये कैप्चा भरना है और इसको करने के बाद में सबमिट कर देना, ठीक है। फर्स्ट आपका जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से आ जाता है जो कुछ भी आपने भरा है ना, इसको एक बार चेक कर लीजिए, कंप्लीटली चेक कर लेंगे, सारी चीज़ें आपने सही सही से भरी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछेगा भी आपने candidate name, father name, mother name, सारी चीज़ें क्लिक कर ली है ना, तो फिर वो आप यहाँ से ओके कर देंगे, तो आपका ये सही है। यदि बाई चांस आपको लगता है नहीं नहीं ये तो गलत मैंने कर दिया, तो यहाँ पर आप जाके इसको करेक्ट भी कर सकते हैं।
ठीक है। आ, ये बात आ गई। अब यहाँ पर जो आपने ईमेल आईडी अपना दिया हुआ है ना, उस पर ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पर लिखना है और उसके बाद में ये जो कैप्चा है इसको आपको यहाँ फिल करना है, सिक्योरिटी कोड है जो, और वेरीफाई कर देना है, ठीक है। चलिए ये बात हो गई। अब यहाँ पर जो हमारा ये पेज था ना, जो फर्स्ट हमने पेज ओपन किया था ये वाला, इसमें आपका यहाँ पर आपका आईडी आ जाता है, है ना, ये आईडी आ जाता है, उस आईडी को आप फिल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो ये कर दिया आपने। अब इसके बाद में देखो यहाँ पर शो हो रहा है आपका कि आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। लेकिन अब आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है और फी भी फिल करनी है, ठीक है। तो देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म के कॉलम में टिक आ रहा है, एप्लीकेशन आपको फिल करनी है। तो एप्लीकेशन को करने के लिए आ, सारी चीज़ें आपने चेक कर लिया, फिर उसके बाद यही कैप्चर करके यहाँ पर ओके कर देना है। Then अब आप करेंगे आ, अपना एप्लीकेशन वाला पोर्शन कंप्लीट। तो कैंडिडेट का नेम, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, जेंडर, फादर का नाम, मदर का नाम, नेशनैलिटी, फिर उसके बाद कैटेगरी, कैटेगरी को बहुत अच्छे से भरिएगा जो भी आपकी कैटेगरी हो, क्योंकि उस हिसाब से आपको रिजर्वेशन मिलेगा। और आइडेंटिफिकेशन के लिए आपने क्या डाला हुआ है वो आपको यहाँ पर देखना है। इसके बाद जो नंबर है आइडेंटिफिकेशन, जैसे मैंने वोटर आईडी कार्ड डाला था तो उसका जो नंबर है वो मैं यहाँ पर शो करूँगी, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। Then यहाँ पर आपको पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है नहीं है तो इसके लिए आपको हाँ या ना जो भी है आप वो करना पड़ेगा, ठीक है। आप डायबिटिक हैं तो आप हाँ हैं तो हाँ लिखिए, ना है तो ना लिखिए। आपके परिवार की एनुअल इनकम कितनी है वो आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है, या परिवार की, गार्जियंस की, जिसकी भी है वो आपको यहाँ पर बताना है। जो इनकम होगी ना उसी से डिक्लेयर होगा कि आप अगर जनरल कैटेगरी के भी हैं तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं या नहीं आते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद ये कैप्चा होगा, आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ओके कर देना है, ठीक है। तो ये हो गया सबमिट। Then अब आ जाता है मेन आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पर फिल करना है। अब यूजीसी पर आप आ, नेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो किस चीज़ के लिए कर रहे हैं आप, आप अंडर ग्रेजुएट हैं या फिर एम एस सी या एम कॉम या एम ए पास्ड हैं, ठीक है। अगर आप पास्ड हैं तो आप उस पर क्लिक कीजिए, और अगर आप अभी अपीयर हो रहे हैं तो आपका फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर है, है ना, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फिल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर पास्ड होता है तो उसको आपने टिक कर दिया। Then आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो है उसका सारी डिटेल आप यहाँ पर फिल कर देंगे, ठीक है। कहाँ से आपने किया है, क्वालिफाइंग इंडिया से किया है, इंडिया से बाहर किया है, तो वो सारी डिटेल आपको भर देनी है। यूनिवर्सिटी का नाम भर देना है, ठीक है। यूनिवर्सिटी का नाम भरने के बाद में देखिए एक स्टूडेंट ने मेरे से पूछा था जो मार्क्स हैं वो सी बी सी एस सिस्टम में आए हुए हैं, मतलब आपके ग्रेड पॉइंट एवरेज है, उसमें क्या करना है। तो देखिए जब हम ये टोटल मार्क्स वाले कॉलम में जाते हैं ना तो वहाँ पे पूछा जाता है कि आप परसेंटेज में करेंगे या ग्रेड पॉइंट एवरेज में करेंगे। अगर आप परसेंटेज वाला कॉलम हाँ करते हैं तो यहाँ पर आएगा टोटल मार्क्स, ऑब्टेन मार्क्स और परसेंटेज, क्लियर। लेकिन अगर आप आते हैं ग्रेड पॉइंट वाले कॉलम में तो उस तरह से आपको ग्रेड पॉइंट का भी मार्क्स भरने पड़ेंगे, ठीक है।
और नेक्स्ट आ जाते हैं, ये पी एच डी आपका हो गया है नहीं हुआ है। अगर पी एच डी आपने कर लिया है तो यहाँ यस कर दीजिए। आप इक्यानवे के पहले के हैं, जो चीज़ है वो देख लीजिए, ठीक है। आ, इसके बाद में स्पेशलाइजेशन है यदि कोई सा, तो आपको यहाँ पर लिखना है कौन से सब्जेक्ट में आपका स्पेशलाइजेशन है, कैप्चा कम्प्लीटली फिल करना है, फिर एग्री पर आना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन आपके क्लियर हो जाते हैं, इसको भी आप चेक कर लीजिए कहीं पे कोई गलती तो नहीं हुई है, आ, तो फिर उसके बाद आप ओके कर देंगे, ठीक है। अब आ जाता है एप्लीकेशन जो है वो आप किस किस के लिए भरना चाह रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, जे आर एफ के लिए या पी एच डी के लिए। देखिए यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, जब हम असिस्टेंट प्रोफेसर क्लियर कर रहे हैं, यहाँ पर टिक कर रहे हैं, तो पी एच डी का अपने आप ही टिक हो जा रहा है, ठीक है। पी एच डी के लिए टिक कर रहे हैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर भी अपने आप ही टिक हो जा रहा है। तो दोनों ही कंडीशन में आपको एक बात चेक करनी है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कर रहे हैं, पी एच डी के लिए टिक हो ही रहा है तो कोई बात नहीं है, है ना। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अपनी सारी डिटेल भरने के लिए आपको यहाँ पर भरना है अपना, देखिए यहाँ पर आपको सेंटर की चॉइस दी जाती है, आ, सेंटर आप कहाँ पर किस लिए, पहले तो आपको अपना सब्जेक्ट कोड भर देना है, ठीक है। आपका सब्जेक्ट किस सब्जेक्ट के लिए आप फिल कर रहे हैं उसका कोड भी आपको भरना है, ठीक है। और फिर आ रहा है आपका यहाँ पर आपको अपना सेंटर का कोड भरना है, कहाँ कहाँ का आपका सेंटर, पहली प्रेफरेंस कहाँ की, दूसरी कहाँ की, तीसरी कहाँ की, उस हिसाब से आपको सेंटर प्रोवाइड किया जाएगा। Then यहाँ ये कैप्चा आप फिल करेंगे, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। फिर आ जाती है मेन प्रॉब्लम वाली बात, जहाँ से आपको ये अपना फ़ोटो डालना होता है, क्योंकि इस फोटो को आपको चालीस के बी से लेकर दो सौ के बी के बीच में ही आपकी फ़ोटो होनी चाहिए। आ, लेकिन ये बड़ी मुश्किल होती है इसको साइज़ को छोटा करने में। लेकिन इस साइज़ को छोटा करने के लिए मैंने मोबाइल से किया था। मोबाइल में एक ऐप आपको डाउनलोड करना होता है कि साइज़ एडिटर करके, है ना, तो मिल जाता है। उससे साइज़ आप बड़ी आसानी से अपनी छोटी बड़ी कर सकते हैं जितनी रिक्वायर्ड है, और उसके बाद करें, ठीक है। लैपटॉप से नहीं होता है, बहुत प्रॉब्लम जाती है। तो इस तरह से आप अपनी साइज़ को छोटा कर सकते हैं। अपने सिग्नेचर लिखें, एक पेपर पेन पे अपने सिग्नेचर कीजिए और उसकी साइज़ को चार से आ, चार के बी से लेकर चालीस के बी तक की आपको यहाँ पर सिग्नेचर डालने हैं। तो वो डालने के बाद में वो ओके कर लीजिए। सबसे ज़्यादा समय मुझे इसी में गया था, तो उसको बहुत ध्यान से कीजिएगा। पहले ही इस हिसाब से अपनी फ़ोटो को आप कंप्रेस करके रख लीजिएगा। ये कंप्लीट डिटेल हो जाएगी ना, उसके बाद आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं आपकी डिटेल भर गई है, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है। इस तरह से फॉर्म आपका ओके हो जाता है। Then आ जाता है आपका इस तरीके से एक मोबाइल नंबर आपका जो होगा, उस मोबाइल नंबर पे आपके ओ टी पी आएगा, उसको फिल कीजिएगा, ठीक है। ओ टी पी फिल करने के बाद में ये प्रोसीजर आपकी हो जाती है कंप्लीट, और कंप्लीट होने के बाद में ये सारी डिटेल हो जाएगी। इसको आपको फाइनल सबमिट कर देना है। फाइनल सबमिट का मतलब आएगा कि ये सारे ही ऑप्शन आपने टिक किए हैं, चेक कर लिए हैं और फाइनल सबमिशन आप कर रहे हैं। मतलब नाम भी, माँ का नाम, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, अपना सब्जेक्ट, अपना अपने कोर्स, सब कुछ आपने सेट कर देना है, ठीक है। तो ये वाली आप, आपकी सारी ही जो जानकारी है वो फिल हो गई। अब आ जाता है ये दोनों ही रजिस्ट्रेशन और एप्लीकेशन दोनों ही आपके कंप्लीट हो रहे हैं। Then पे का ऑप्शन हो जाता है, इसको पे को आप फिल कीजिए। और पे के लिए आपके पास में ये चार ऑप्शन आते हैं, एस बी आई ई पे से, एच डी एफ सी से, कैनरा से और आई सी आई सी, जो भी आपका हो डेबिट कार्ड उससे आप पेमेंट करें। मैं आपको सजेस्ट यही करूंगी कि आप ना अपना डेबिट कार्ड के थ्रू ही करें पे, क्योंकि उससे बहुत अच्छी से आसानी से हो जाता है। इस तरह से जब कंप्लीट प्रोसीजर आपकी हो जाएगी then success का आपको यहाँ पर आ जाएगा कि सक्सेस हो चुका है। और इस तरह से आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म आ गया है भर के, वो पी डी एफ के फॉर्म में आपके पास में आ जाएगा। इसको आपको सेव रखना है, कहीं भेजने की ज़रूरत आपको नहीं है, इसको आप सेव रखेंगे, अपने पास रखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी कंप्लीट जो फॉर्म की प्रोसेस है वो कर सकते हैं। C B C S system के लिए यदि दिक्कत आ रही है तो जब आप मार्क्स के ऑप्शन में जाते हैं तो उसमें पूछा जाता है C B C S system यानी ग्रेड पॉइंट एवरेज में भर रहे हैं या फिर आपको मार्क्स और परसेंटेज में भरना है, तो जो आपका हो उसको आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। जल्दी कर लीजिए, क्योंकि अगर आप दस तारीख का इंतजार करते हुए बैठेंगे तो काफ़ी हो सकता है उस दिन सर्वर का लोड हो जाए और फिर आप फॉर्म फिल ना कर पाएँ। तो फटाफट से अपना फॉर्म फिल करके अपना जो सिक्योर कर लीजिए उसे, और बहुत ध्यान से करिएगा। जब भी आप फॉर्म फिल करें तो कोई वहाँ पे शोर ना हो रहा हो, क्योंकि कहीं कई बारी हम कहीं से बातें करते हुए गलत कर देते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमारी रेगुलर क्लासेस चल रही हैं, जो एजुकेशन के स्टूडेंट्स हैं वो हमारे साथ में जुड़ सकते हैं और हमारी क्लासेस को पढ़ सकते हैं। और अगर आप हमारे एप्लीकेशन में जाएंगे तो आपको एप्लीकेशन भी मिल जाएगा जिसमें आपको नोट्स और टेस्ट सीरीज भी मिल जाएंगी, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो जरूर से जरूर आप एक बार जरूर डाउनलोड कीजिएगा। और जो कुछ भी मैं पढ़ा रही हूँ उसका पी डी एफ में मैं अब एप्लीकेशन पे ही शेयर करूँगी, तो नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। सो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए, और अगर कोई इशू आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसको भी मैं जल्द से जल्द सॉल्व करके आपको रिप्लाई जरूर करूँगी, ठीक है। तो that's all from my side in this video. मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।